जोहार दोस्तों, मैं MS sir आज फिर से झारखंड की जो कर्मचारी चयन आयोग है उसके द्वारा सहायक आचार्य की जो वैकेंसी निकाली गई थी उसकी एक नई सूचना आई हुई है, नई नोटिस आई हुई है। उस नोटिस में को लेकर मैं आया हुआ हूँ। इस नोटिस में क्या है हम लोग देखेंगे, लेकिन इससे पहले आपको जो मेरे चैनल पर पहली बार है लाइक कर लीजिएगा और दोस्तों के बीच जो सहायक आचार्य की तैयारी कर रहे होंगे उनके बीच शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर भी लीजिएगा, बेल आइकन भी ऑन कर लीजिएगा क्योंकि आने वाले वीडियो आपको मिलते रहेंगे। तो क्या खेला हुआ है, ये बहुत खतरनाक खेला हो गया। वैसे विद्यार्थी जो तीसरी बार जिन्होंने फॉर्म फिलअप किया था, लगभग 6075, भाई ध्यान से सुनिएगा, लगभग 6075 आवेदन रद्द किए गए। हाँ, आपने सही सुना, 6075 जो आवेदन दिया गया था उसको रद्द कर दिया गया है jssc द्वारा। अब क्यों रद्द किया गया है, क्या वजह दिया गया है, इसको हम लोग देखते हैं एक एक करके सारी। तो आप देख रहे होंगे यहाँ कि ये कल ही का है, कल 3 सूचनाएं जारी हुई थी, एक का वीडियो अपलोड कर चुके हैं, उसको देख लीजिएगा कि आप एडमिट कार्ड कब डाउनलोड कर सकते हैं, आपकी एग्ज़ाम क्या हो, कब होगी, 1 to 5 वाले का, वो सारे उस वीडियो में क्लियर किया गया है। अभी जो मैं बना रहा हूँ इस वीडियो में, इसका मुख्य उद्देश्य है आपको बताना है कि एग्ज़ाम देने से पूर्व आप देख लीजिए कि क्या आप 6075 में तो नहीं है, मतलब आपका भी कहीं तो आवेदन रद्द नहीं हुआ, आपको चेक कर लेना है। तो चलो भाई इसको देखा जाए। इसके अंतर्गत <clears throat> झारखंड प्रारंभिक विद्यालय सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 की अंतर्गत तृतीय चरण में जो आवेदन दिनांक 23/3/2024 से 6/4/2024 की मध्यरात्रि तक प्राप्त किए गए थे। मतलब थर्ड जो था चरण, उसमें 23/3/2024 से 6/4/2024 के बीच अगर आप फॉर्म भरे होंगे तो आपको देखना बहुत ज़रूरी है। तीसरा चरण वाले प्रतियोगी भाइयों को ज़रूर देखना जरूरी है क्या आपका आवेदन रद्द हुआ, अगर रद्द हुआ तो क्यों हुआ। तो देखते हैं क्या jssc कहती है।
इसमें कहा गया है कि आवेदकों को यह भी स्पष्ट कर दिया गया है कि यथास्थिति जैसे फोटो, हस्ताक्षर अपलोड किए बिना आवेदन की प्रक्रिया पूरी नहीं होती। उसमें साफ कहा गया था कि जिन्होंने अपना फ़ोटो नहीं डाला, जिन्होंने अपना साइन नहीं किया, वह प्रक्रिया, आवेदन की प्रक्रिया अधूरी मानी जाती है। तो यहाँ भी यही हुआ है। इसमें भी एक ज़बरदस्त बात निकल के आ रही है JSSC द्वारा, तो ध्यान दीजिएगा। आवेदन प्रक्रिया पूरी नहीं होती तथा इसके अभाव में संबंधित आवेदक की अभ्यर्थी आयोग द्वारा रद्द कर दी जाएगी, जिसके लिए संबंधित आवेदक स्वयं उत्तरदायी होगा। मतलब अगर आप फोटो नहीं अपलोड किए, या सिग्नेचर नहीं अपलोड किए तो इसकी जिम्मेवारी आपकी होगी, पहले ही कहा गया था आयोग द्वारा। यह था मुख्य बातें। उक्त सूचना एवं सुविधा के बावजूद भी, इतनी सूचना देने के बावजूद JSSC कहती है कि इतनी सूचना देने के बावजूद भी 6075 आवेदकों द्वारा आवेदन का प्रारंभिक चरण पूर्ण करने के उपरांत परीक्षा शुल्क भुगतान नहीं किया गया। यहाँ पे एक और बात निकल के आ रही है कि बहुत सारे लोगों ने परीक्षा शुल्क नहीं दिया था तथा 590 आवेदकों द्वारा परीक्षा शुल्क भुगतान उपरांत, मतलब 590 आवेदक ऐसे भी हैं जिन्होंने क्या किया, फी तो पेड किया था, फी जमा किया था, लेकिन उपरांत फोटो और हस्ताक्षर अपलोड नहीं किया गया। तो फी पेड करने के बावजूद भी जो फोटो नहीं अपलोड किए हैं, जिन्होंने साइन नहीं अपलोड किया था, उनका रद्द हो चुका है। उक्त सभी आवेदकों से प्राप्त आवेदन रद्द किया जाता है, जिनकी सूचना आप देख सकते हैं यहाँ नीचे। केवल प्रारंभिक चरण रजिस्ट्रेशन से को पूर्ण करने के उपरांत परीक्षा शुल्क भुगतान नहीं करने वाले अभ्यर्थियों की पंजीयन संख्या यहाँ लिखा हुआ है, इसको आप देख लीजिए। 6000 लगभग 35 पेज का PDF है इसमें। अब देखिए, इसको चेक कर लीजिएगा कि क्या आपका रोल नंबर तो नहीं है इसमें। आपने अपलोड किया था साइन, फोटो, सारी चीज़ अपलोड किया, फिर भी रद्द किया गया, तो आप आयोग से कंसल्ट कर सकते हैं, आयोग की हेल्प नंबर से बात कर सकते हैं या डायरेक्ट वहाँ जा कर के भी मिल सकते हैं कि हमने सब कुछ किया तो फिर क्यों। लगभग 590 इधर है ऊपर में और भी नीचे है, इधर भी है। यहाँ कुछ बातें हैं, इसको देख लेते हैं पहले।
आवेदन पत्र में संशोधन के दौरान ऑनलाइन आवेदन में अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति कोटि के आवेदकों द्वारा, मतलब कोई जो SC थे, कोई ST थे, आरक्षण का कोटि जिसको कहते हैं को अनारक्षित अत्यंत पिछड़ा वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर नागरिकों के वर्ग कोटि अथवा निःशक्त कोटि के आवेदकों द्वारा अपने आरक्षण कोटि को गैर निःशक्त कोटि में संशोधित किया गया। मतलब आरक्षण अगर है तो आप आरक्षण ना लेना चाहें, या जो आरक्षण में नहीं आते हैं, रिजर्व कोटा में नहीं है, फिर भी वह रिजर्व लेना, आरक्षण लेना चाहते थे, उन लोगों का लिए खतरे की घंटी है भाई। क्या बोला गया? आर्थिक रूप से कमजोर नागरिकों के वर्ग कोटि अथवा निःशक्त कोटि के लिए आरक्षण कोटि को गैर निःशक्त कोटि से संशोधित किया गया। फलस्वरूप संशोधित कोटि के लिए अनुमान्य परीक्षा शुल्क के अंतर राशि को डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से 16/4/2024 से दिनांक 19/4/2024 तक आयोग कार्यालय में जाकर जमा करने के संबंध में सूचित भी किया गया था। मान लीजिए जैसे कोई ऐसे गलती से भरा गया होगा, किन्हीं का कोई ST का बंधु है, वो अनरिजर्व में भर दिए, या उनको पता नहीं था वो अनरिजर्व में भर दिए और वो ST के हैं, तो ऐसी स्थिति में उनको क्या आयोग नोटिस दिया था कि 16/4/2024 से 19/4/2024 तक आयोग में जाइए, आयोग में जाके कंसल्ट कीजिए और आपको बताना था कि गड़बड़ हो गया है, फी नहीं कर पाए थे, उसको दिया था, लेकिन भाई समय तो समाप्त हो गया, 20 तारीख हो गई, अब क्या होगा देखते हैं। दिनांक 19/7/2024 तक परीक्षा शुल्क की अंतर राशि का भुगतान नहीं करने वाले सभी आवेदनों को रद्द किया जाता है। तो कुछ ऐसे थे जिनको परीक्षा शुल्क में अंतर था, जैसे किन्हीं का 100 था, किन्हीं का 50 था, तो इसमें कुछ गड़बड़ी हो गया था, अंतर हो गया था, तो ऐसे जो मिल रहा है उनको एक 3 की संख्या दिख रहा है यहाँ, उनको आवेदन रद्द कर दिया गया। ध्यान से सुन लिया, उनका आवेदन रद्द हो चुका है। अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से चेक कर सकते हैं या JSSC की साइट पर जाइए, वहाँ पे आपको ये मिल जाएगा। आगे है सहायक आचार्य की जो नियमावली 2022 द्वारा इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य 1 to 5 के पदों पर नियुक्ति के संदर्भ में आयोग द्वारा प्रकाशित विज्ञापन के अंतर्गत संबंधित पदों पर नियुक्ति हेतु एक वांछित शैक्षणिक योग्यता जैसे न्यूनतम 50% अंकों के साथ स्नातक चाहिए, बीएड चाहिए, द्विवर्षीय बीएड, जो भी जो शर्त था, परीक्षा में सम्मिलित होने की अनुमति दी जाएगी कि नियुक्ति के पश्चात राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षक परिषद द्वारा, तो वहाँ क्या था, अध्यापक शिक्षक परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त शिक्षण प्रशिक्षण संस्थान को अपने खर्च पर आवासीय रूप से 6 माह का ब्रिज कोर्स उत्तीर्ण करना अनिवार्य होगा। मतलब जिनको शैक्षणिक योग्यता में कमी हो रहा था, जैसे बीएड वाले जिसने 1 to 5 तो भरा है लेकिन वहाँ उनको योग्यता नहीं थी, तो उन वैसे के लिए क्या किया गया, बोला गया था कि 6 माह का कोर्स है, ब्रिज कोर्स, जिसे सेतु कोर्स भी कहते हैं, उसको अपने पैसे पे खर्च करना नहीं कीजिएगा तो फिर आपका, अगर आपको जॉब भी लग जाती है तो आपको हटा दिया जाएगा। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। झारखंड के अधिसूचना संख्या 127 दिनांक 29/1/2024 द्वारा गठित झारखंड प्राथमिक विद्यालय सहायक आचार्य संवर्ग तृतीय संशोधन नियमावली 2024 के द्वारा विलोपित किया गया है। फलस्वरूप आयोग द्वारा संबंधित परीक्षा के आवश्यक सूचना संख्या 19 दिनांक 15/2/2024 द्वारा इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य के पदों के लिए संशोधित न्यूनतम योग्यता प्रकाशित की गई है। अतः उक्त प्रावधान के आधार पर इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य जो 1 to 5 वाले हैं, आवेदन समर्पित करने के लिए अभ्यर्थियों को अभ्यर्थित रद्द की जाती। मतलब वैसे भी जिनको 1 to 5 किया था, जो नहीं उस योग्य है, उसको कुल संख्या 16 है भाई, ध्यान रखिएगा, इसको फिर से पढ़ लीजिएगा। आगे है परीक्षा विवरण कंडिका 13 में अंकित प्रावधान के आधार पर एक अभ्यर्थी को क्या करना था, एक ही फॉर्म भरना था और 2 भर दिया तो उसमें पूर्व वाला को कैंसिल कर दिया गया है, बाद वाले को। तो ऐसे देखिए इतने सारे लोग हैं जिनका ऐसी स्थिति में था, फॉर्म भरना डबल भरा गया था। तो ध्यान रखिएगा, क्या आपने डबल भरा था तो चेक कर लीजिए क्या आपकी स्थिति भी है वही। तो लगभग 35 पेज का PDF आपको मैंने दिखाया, इसमें सारी बातों को ध्यान से समझ लीजिए कि जो फी नहीं जमा किया, जो फोटो नहीं डाला था और जिसने सिग्नेचर नहीं किया था, जिसने 2 बार फॉर्म भरा था, वैसी स्थिति में सबका बहुत सारे लोगों का कैंसिल किया गया है। 6075 आवेदन कैंसिल किए गए। क्या आप भी उसमें आते हैं तो जल्दी से चेक कर लीजिए क्या आप आते हैं या नहीं आते हैं। नहीं आते हैं तो बढ़िया है, एग्जाम की तैयारी करते रहिए। 1 to 5 तो एग्जाम एकदम नज़दीक है, एग्जाम होगी नहीं या नहीं होगी वो बात की बात है, लेकिन डेट घोषणा कर चुकी है JSSC, इसलिए लग जाइए पूरी। और इस प्रकार के आगे कोई सूचना आती है तो उसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, क्योंकि आगे सूचना आपको ना मिलेगी तो आप दिक्कत हो जाएगा, फंस जाओगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा दीजिएगा, घंटी ऑन कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सूचना के साथ, तब तक के लिए लेता हूँ इजाज़त। जय हिंद।